हेलो सेवेंथ क्लास बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक सोपान में हिंदी व्याकरण के पाठ ग्यारह उपसर्ग का अध्ययन करेंगे। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको शब्द रचना उपसर्ग के बारे में बताऊंगी। क्या आप जानते हैं कि नए शब्दों की रचना कैसे की जाती है? हाँ, नए शब्दों की रचना उपसर्ग द्वारा ही की जाती है। उपसर्ग के बारे में आप सबने पिछली कक्षा में ज़रूर पढ़ा होगा, पर आज इसको हम और अच्छी तरह से समझेंगे। चलिए कुछ वाक्य पढ़ते हैं। हमें अपने देश का मान रखना चाहिए। किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। बच्चों, इन वाक्य में मान शब्द का अर्थ है इज्जत और अपमान शब्द का अर्थ है बेइज्जती। क्या आप बता सकते हैं कि मान और अपमान शब्द में क्या-क्या अंतर है? चलिए मैं आपको बताती हूँ। बच्चों, अपमान शब्द से पहले अप जुड़ा हुआ है। अप शब्दांश का अर्थ होता है बुरा या विरुद्ध। इसके जुड़े रहने से मान शब्द के अर्थ में परिवर्तन आ गया। बताइए ऐसा क्यों हुआ? बच्चों, ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि मान शब्द के पहले जोड़ा गया शब्द अप उपसर्ग है तथा किसी शब्द में उपसर्ग लगाने से उसका अर्थ बदल जाता है। इसी तरह उपसर्ग लगाकर और भी नए शब्द बनाए जा सकते हैं, जैसे रूप। रूप शब्द से पहले अनु उपसर्ग जोड़ा गया तो बन गया अनुरूप। प्राय। प्राय शब्द से पहले अभि उपसर्ग जोड़ा गया तो बना नया शब्द अभिप्राय। अंत। अंत शब्द से पहले अति उपसर्ग जोड़ा गया तो बन गया अत्यंत। दोष। दोष शब्द से पहले निर उपसर्ग जोड़ा गया तो बन गया निर्दोष। बच्चों, एक बात याद रखिए, सभी उपसर्गों का अर्थ होता है, पर ये स्वतंत्र रूप से प्रयोग नहीं किए जाते, बल्कि किसी शब्द में मिलकर नए शब्द की रचना करते हैं। अर्थात जो शब्दांश मूल रूप से शब्द से पहले जुड़कर उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं, उन्हें उपसर्ग कहते हैं। इसी तरह से जो शब्द मूल शब्द से पहले जुड़कर उनका अर्थ बदल देते हैं, वे उपसर्ग कहलाते हैं। तो चलिए अब उपसर्ग के प्रकार के बारे में जानते हैं। उपसर्ग के चार प्रकार होते हैं। नंबर एक, संस्कृत के उपसर्ग। नंबर दो, हिंदी के उपसर्ग। नंबर तीन, उर्दू फारसी के उपसर्ग। नंबर चार, संस्कृत के कुछ अवयव। नंबर वन, संस्कृत के उपसर्ग। बच्चों, संस्कृत के उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में बिना किसी परिवर्तन के प्रयोग में लाए जाते हैं, जैसे अति, उत, निस आदि। अति आचार हमारा नया शब्द बनता है अत्याचार। उत्पाद अर्थ होता है उत्पाद। निसंकोच तो हमारा नया शब्द बनता है निसंकोच। इनसे हम और भी अपने नए शब्द बना सकते हैं। नंबर दो, हिंदी के उपसर्ग। हिंदी के उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो मूल रूप से तो संस्कृत के होते हैं, परंतु हिंदी में रूप परिवर्तित करके प्रयोग किए जाते हैं, जैसे आ, अध, औ आदि। बच्चों, इनसे बनने वाले शब्द आ यानी कि अधपका, अध, छूत, अछूत, औ, गुड़, अगुड़। अर्थात इसके अलावा हम और भी नए शब्द उपसर्ग लगाकर बना सकते हैं। नंबर तीन, उर्दू के उपसर्ग। उर्दू के उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो उर्दू, फारसी भाषा से हिंदी भाषा में प्रयोग किए जाते हैं। इन उपसर्ग से शब्द बनते हैं जैसे बिना वजह, अर्थात बिना वजह, दर असल तो हमारा शब्द बनता है दरअसल, ब गैर बगैर। तो ये हमारे उपसर्ग हैं। तो इन उपसर्गों का प्रयोग करके हम और भी नए शब्द बना सकते हैं। नंबर फोर, उपसर्ग रूप में प्रयोग किए जाने वाले संस्कृत के अवयव। ये उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो संस्कृत के अवयव होते हैं और हिंदी में अपने रूप में उपसर्ग के रूप में लगाकर प्रयोग किए जाते हैं, जैसे अंत, अध, अन आदि। अंत, मन तो हमारा उपसर्ग लगाकर नया शब्द बनता है अंतर मन। अध पतन, इसी प्रकार से अध पतन। अन आदर तो उपसर्ग लगाकर हमारा नया शब्द बनता है अनादर। इसी तरह से तो बच्चों, है ना आसान उपसर्ग लगाकर नए शब्द बनाना? तो आपको अपने गृह कार्य में उपसर्ग लगाकर नए शब्द बनाने का अभ्यास करना है। घर पर रहें, सुरक्षित रहें। Good bye.